नमस्कार, आप प्रोडक्शन प्लानिंग डॉक्यूमेंट खोल चुके हैं और प्रविष्टियों को शुरू करने के लिए तैयार हैं। इस भाग में आप निम्न से संबंधित जानकारी देख सकते हैं या डाल सकते हैं। Routing code, start date, end date, sequence number, operation code, operation description, work center, skip yes no, start date and time, end date and time, checklist code और डिस्क्रिप्शन। सर्च आइकन पर क्लिक करके रूटिंग कोड का चयन करते हुए प्रारंभ करें। एक पॉपअप रूटिंग कोड की सूची के साथ दिखाई देता है। पॉपअप में एक रूटिंग कोड का चयन करें। रूटिंग नाम स्वतः बन जाता है। वैकल्पिक रूप से यदि आप रूटिंग कोड जानते हैं, आप दर्ज कर सकते हैं। ध्यान दें कि यह रूटिंग कोड टेम्पलेट मास्टर में उपस्थित होना चाहिए। रूटिंग कोड का चयन करने पर आप देख सकते हैं कि चयनित रूटिंग कोड के लिए सभी ऑपरेशन वर्क सेंटर और चेकलिस्ट नीचे दी गए टेबल में बन रहे हैं। वर्क ऑर्डर स्टार्ट डेट और एंड डेट दर्ज करें। ध्यान दें, यह तिथि के हेडर में प्रदर्शित तय की गई स्टार्ट डेट और एंड डेट के बीच होनी चाहिए। स्किप विकल्प डिफ़ॉल्ट रूप से नो दिखाता है। इसका मतलब है कि यह ऑपरेशन इस निर्माण प्रक्रिया के लिए आवश्यक है। आप यस के लिए बदल सकते हैं यदि ऑपरेशन छोड़ा जाए। यह उपरोक्त सेटअप सभी ऑपरेशनों के लिए जारी रहेगा। परिभाषित प्रारूप में प्रत्येक ऑपरेशन के लिए स्टार्ट डेट दर्ज करें। इस तरह एंड डेट दर्ज करें। रूटिंग टेम्पलेट के अनुसार एक ऑपरेशन के लिए चेकलिस्ट कोड उपलब्ध है। यदि आवश्यक हो तो आप एक नए टेम्पलेट में भी बदल सकते हैं।
आप आइटम का चयन करने पर चेकलिस्ट डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं। यह Production Planning में प्रविष्टियों को पूरा करता है। अब आप प्रोडक्शन आरंभ कर सकते हैं।